हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK the knowledge में। इसमें हम आज बात करेंगे राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत की। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत जो है वो भाग चार में वर्णित किए गए हैं, आर्टिकल छत्तीस से इक्यावन। जो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत है वो संविधान के भाग चार में आते हैं, आर्टिकल छत्तीस से इक्यावन तक, छत्तीस से इक्यावन तक आते हैं। ये जो भाग चार और छत्तीस से इक्यावन है, ये राज्य नीति निर्देश के सिद्धांतों के बारे में बताता है। इसमें कहा गया है कि सामाजिक, ये जो है ये सिद्धांत सामाजिक और आर्थिक, सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र को बढ़ावा देते हैं, को बढ़ावा देते हैं। और दूसरा जो जन कल्याण है, जन कल्याण की स्थापना करते हैं। राज, ये जो है राज सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र को बढ़ावा देते हैं और जन कल्याण का विकास करते हैं, कल्याणकारी जन कल्याण की स्थापना करते हैं या कल्याणकारी राज्य, या फिर कह सकते हैं कल्याणकारी राज्य की स्थापना करते हैं। और जो इनका सुझाव दिया गया था, ये इनका सुझाव दिया था संवैधानिक सलाहकार, भारतीय संविधान सभा के संवैधानिक कला सलाहकार बी एन राव ने इनका सुझाव दिया था भाई, सुझाव सुझाव दिया था, सुझाव दिया गया और कहा गया कि राज्य के निर्देशक सिद्धांत होने चाहिए। और ये जो फिर हमने लिए थे आयरलैंड के संविधान से, आयरलैंड जो बी एन राव ने सुझाव दिया, फिर हमने आयरलैंड के संविधान से इनको अपनाया था। भाग चार में इनका वर्णन किया गया है, आर्टिकल छत्तीस से इक्यावन। ये सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र को बढ़ावा देते हैं और जन कल्याण या फिर कल्याणकारी राज्य की स्थापना करते हैं। इनके में ये जो है राज्यों को दिए गए हैं कि उनको पालन करना ना करना राज्य का दायित्व होता है, इसके ऊपर पाबंदी नहीं होती। इसके अलावा बात करते हैं इन सभी आर्टिकल में क्या क्या वर्णन किया गया है, छत्तीस से इक्यावन तक किस किस चीज़ का वर्णन किया गया है उसकी बात करते हैं।
बात करता हूँ मैं आर्टिकल छत्तीस। आर्टिकल छत्तीस में बताया गया है राज्य की परिभाषा। राज्य की परिभाषा का वर्णन किया गया है। राज्य की परिभाषा में क्या कहा गया है कि भारत सरकार, सांसद या फिर अन्य संस्थाएं सर, जो भारत के अंदर आने वाली प्रत्येक शक्ति संस्था क्या होगी, राज्य कहलाएगी। राज्य की परिभाषा कहा गया है। दूसरा है आर्टिकल सैंतीस, न्यायोचित नहीं है। ये सिद्धांत DPSP न्यायोचित नहीं है कि इनको लागू करवाने के लिए हम न्यायालय में नहीं जा सकते, क्योंकि ये सरकार का कर्तव्य है कि वो निभाए या ना निभाए। इनको लागू कराने के लिए हम न्यायालय में नहीं जा सकते। अगर किसी को लगता है कि उल्लंघन हुआ है तो भाई इसके लिए कोई प्रावधान नहीं है इनको लागू करवाने का, न्यायोचित नहीं है, न्याय संगत नहीं है कि न्यायालय में इनके लिए अपील नहीं कर सकते। आर्टिकल अड़तीस कहता है कि कल्याणकारी जो जन कल्याण के विकास के लिए, जन कल्याण के विकास के लिए सामाजिक सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक न्याय की स्थापना करना, कि जन कल्याण के लोगों के विकास के लिए एक ऐसी व्यवस्था करना जो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक रूप से न्याय प्रदान करती हो, यह आर्टिकल अड़तीस में कहा गया है। क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ आर्थिक राजनीतिक रूप से भेदभाव होते रहते हैं, तो उनके लिए एक समान न्याय की व्यवस्था की गई है ताकि जन कल्याण का विकास किया जा सके, जन कल्याण का विकास किया जा सके। आर्टिकल उनतालीस कहता है कि संसाधनों का समान वितरण। आर्टिकल उनतालीस कहता है कि पहला तो संसाधनों का संसाधनों का समान वितरण, कि लोगों में जो संसाधन है उनका समान वितरण किया जाए, किसी के साथ कोई भेदभाव ना हो, कि ये ना हो, पार्शियलिटी ना हो कि ये व्यक्ति संसाधन का प्रयोग करेगा ये नहीं कर सकता, इस प्रकार का कोई पार्शियलिटी ना की जाए। दूसरा, समान कार्य का समान वेतन, समान कार्य समान वेतन।
समान वेतन। समान कार्य समान वेतन में क्या है कि चाहे वो पुरुष हो या महिला हो, एक जैसा कार्य करेंगे तो एक जैसा ही वेतन प्राप्त करेंगे। ये नहीं कि अगर पुरुष तो काम कर रहा है दो घंटे उसको मिल रहे पाँच हज़ार रुपये और महिला काम कर रही है दो घंटे उसको मिल रहे हैं हज़ार रुपये, इस प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होगा, पार्शलिटी नहीं होगी। तो समान कार्य के लिए समान वेतन का प्रावधान किया गया है। तीसरा क्या है कि पुरुष हो या महिला, पुरुष या महिला प्रत्येक को अपने निर्वाह के लिए, अपने निर्वाह, जीवन निर्वाह के लिए समान रोजगार पाने के अवसर, समान रोजगार पाने का अधिकार प्राप्त है। कि कोई, चाहे वो पुरुष हो या महिला हो, उसको अपना जीवन निर्वाह करने के लिए रोजगार प्रदान प्राप्त करने का अधिकार है। कि ये नहीं कि ये लड़की है तो इसको बाहर काम करने के लिए ना दिया जाए और पुरुष है तो उसको बाहर जाने दिया जाए, उस प्रकार का भी कोई भेदभाव ना हो। समान रूप से कहा गया है कि वो अपना जीवन निर्वाह करने के लिए काम कर सकते हैं, रोजगार प्राप्त कर सकते हैं, उनका ये अधिकार है। अगली बात क्या है कि पुरुष, पुरुष, महिला या बच्चा, बच्चों को आर्थिक संकट के कारण, आर्थिक संकट के कारण, आर्थिक संकट के कारण कोई ऐसा कार्य करने के लिए विवश नहीं किया जाए जो उनके स्वास्थ्य को प्रभावित करता हो, जो स्वास्थ्य के अनुकूल न हो, के कारण ऐसा कार्य करने के लिए विवश न किया जाए जो उनके स्वास्थ्य को प्रभावित करता हो। कि कोई भी ऐसा कार्य नहीं होगा बच्चों द्वारा, मतलब हर घर में आर्थिक संकट हो ही जाता है उत्पन्न, सामान्य सी बात है। अगर आर्थिक संकट उत्पन्न होगा तो क्या होगा कि लोग विवश होकर अपना कार्य करेंगे, और कार्य करेंगे तो उनके जो स्वास्थ्य पर भी प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि इतना तो कमा नहीं पाएंगे विवश होने के कारण, क्योंकि जब समय खराब होता है तो कोई साथ नहीं देता। इसीलिए तो आर्थिक पुरुष, महिला, बच्चे आर्थिक संकट के कारण, आर्थिक संकट के कारण कोई ऐसा कार्य करने के लिए विवश ना हो जो ऐस, जो उनके स्वास्थ्य को प्रभावित करता हो। लेकिन ये ऐसा होता है भारत में, क्योंकि हमारे देश की स्थिति ही ऐसी है कि आज भी कई सारे लोग आर्थिक संकट के कारण बहुत सारे अपने स्वास्थ्य को प्रभावित हो रहा बहुत सारे लोगों का। तो ऐसा कार्य नहीं करना है, आर्टिकल उनतीस में, वो उनतालीस में कहा गया है, लेकिन फिर भी होता है और इसके लिए हम न्यायालय भी नहीं जा सकते। आर्टिकल सैंतीस कहता है कि न्यायोचित नहीं है, आप इनके लिए न्यायालय में नहीं जा सकते।
फिर आता है आर्टिकल उनतालीस ए। आर्टिकल उनतालीस ए कहता है समान अवसर के आधार पर न्याय। आर्टिकल उनतालीस ए ये कहता है कि समान अवसर समान अवसर पर के आधार पर न्याय, समान अवसर के आधार पर न्याय कि जो आर्टिकल उनतालीस ए है वो कहता है कि समान अवसर के आधार पर न्याय दिया जाएगा, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होगा कि अमीर है तो पहले उसका उसको न्याय देंगे, भाई तू गरीब है तेरे बैठ जा, तेरे को बाद में देखेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। समान अवसर के आधार पर न्याय दिया जाएगा। दूसरा क्या है कि निःशुल्क कानून सहायता, निःशुल्क कानून सहायता कि निःशुल्क कानून सहायता प्रदान की जाएगी। आर्टिकल उनतालीस ए कहता है कि निःशुल्क आपको कानून की सहायता दी जाएगी। मतलब कोई व्यक्ति है जिसको पता नहीं कानून की प्रक्रिया क्या होती है, तो वो अगर पुलिस स्टेशन जाएगा या कहीं भी जाएगा न्यायालय में, तो वहाँ पर उसको वकील या पुलिस बताएगा कि ये डॉक्यूमेंट आप लेके आइए, तब आपकी एफआईआर या फिर आपके लिए ड्राफ्ट तैयार किया जाएगा जिसको आप आगे पेश कर सकते हैं। तो वो निःशुल्क व्यवस्था की गई है। लेकिन हमारे देश में भी ऐसा नहीं होता, निःशुल्क तो कोई करता नहीं, निःशुल्क मतलब फ्री तो एडवाइस भी नहीं देते, ये तो कानूनी सलाह है, वो सहायता है, वो तो कैसे प्राप्त होगी, उसके लिए भी लोग चोरी ठगारी करते हैं। और इसके लिए हम न्यायालय भी नहीं जा सकते, क्योंकि आर्टिकल सैंतीस कहता है कि आप न्यायालय में नहीं जा सकते, ये न्यायोचित नहीं है, इनको लागू करना है ना करना आपके ऊपर निर्भर करता है। कीजिए, सरकार निर्भर करती है, लागू करेगी तो ठीक है, नहीं तो फिर ऐसा नहीं होगा। और आर्टिकल चालीस पंचायत का गठन, पंचायत का गठन, और ये जो उनतालीस ए है इसको बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा जोड़ा गया। बयालीसवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर को जोड़ा गया था, उन्नीस सौ छिहत्तर को, बयालीसवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, क्योंकि बाद में जोड़ा गया था, उनतालीस ए है, बाद में इसको जोड़ा गया था। पंचायतों का गठन किया गया है आर्टिकल चालीस में, पंचायतों का गठन। इसमें जो पंचायतों का गठन किया गया कि आप की प्रत्येक राज्य के गांव में पंचायत होगी या नहीं होगी उसके ऊपर निर्भर नहीं करेगा। मतलब पंचायतों का गठन किया गया कि किसी भी राज्य में कोई पंचायत अगर बनाना चाहता है तो बना सकता है, अगर नहीं बनाना चाहे तो ना बनाए, किसी के ऊपर कोई कंपलसरी नहीं है, दबाव नहीं है और स्वतंत्र है लोग हर गांव की पंचायतों का गठन करना है या नहीं। दूसरी चीज़ क्या है कि इसका जो वर्णन है इसको प्रभावी बनाया गया तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के तहत, तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के तहत उन्नीस सौ बानवे और को प्रभावी बनाया गया था इसको।
प्रभावी प्रभावी इसको बनाया गया था। इसको मैंने बता दिया था कि इसका वर्णन जो है वो ग्यारहवीं अनुसूची में किया गया है। अनुसूची में ग्यारहवीं अनुसूची में इसका वर्णन भी मिलता है पंचायतों का। और तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बानवे के तहत इसको प्रभावी बना दिया गया। और इसी के तहत प्रथम बार जो है राजस्थान के नागौर जिले में नागौर जिले में पंचायतों का गठन हुआ, पंचायत का गठन हुआ। आर्टिकल चालीस कहता है कि पंचायतों का गठन। उनतालीस ए कहता है कि समान अवसर के आधार पर न्याय दिया जाएगा और निःशुल्क कानून सहायता प्रदान की जाएगी, लेकिन ऐसा होता नहीं। आर्टिकल छत्तीस जो कहता है, फिर से आपको बता देता हूँ कि आर्टिकल जो छत्तीस है वो कहता है कि राज्य की परिभाषा। आर्टिकल सैंतीस कहता है कि न्यायोचित नहीं है, इनको लागू करवाने के लिए न्यायालय में नहीं जा सकते। आर्टिकल अड़तीस कहता है कि समाज के कल्याण के लिए सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय की स्थापना की जाए। उनतालीस कहता है कि इस एक जैसा कार्य के एक समान वेतन समान कार्य है, कोई भी ऐसा कार्य ना किया जाए, आर्थिक संकट के विवश होकर कोई ऐसा कार्य ना किया जाए उन जो उनके स्वास्थ्य को प्रभावित करता हो। उनतालीस और चालीस ये बता दिया है कि उनतालीस में निःशुल्क सहायता प्रदान करना और चालीस में पंचायतों का गठन किया गया है। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक और आज जो अन्य पोर्शन रहेगा अन्य आर्टिकल्स के बारे में। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।